उनतीस का चुनाव होगा one nation one election?
हमने तो हमारे घोषणा पत्र में रखा है, हम जरूर चाहेंगे कि ये देश one nation one election में आए, इस देश में यूसीसी आए।
सर, आपके घोषणा पत्र में क्या है वो तो अहम है, ये भी अहम है कि क्या नहीं है। जैसे कि national registry of citizens N R C जो है वो इस बार आपने मेंशन नहीं की, तो उसकी चूंकि वो मेंशन नहीं है उसको देख के मैं सोच रहा हूं कि क्या सोच रहे हैं आप एनआरसी के बारे में।
देखिए, अभी हमने सीएए लाया है। हमारी फर्स्ट प्रायोरिटी है कि सीएए को अच्छे तरीके से देश में इंप्लीमेंट किया जाए और जो करोड़ों शरणार्थी हिंदू, बौद्ध, सिख, क्रिश्चियन पड़ोसी देशों से आए हैं, धार्मिक प्रताड़ना को सहन करते, वो सभी को नागरिकता दी जाए, सम्मान दी जाए, उनको देश में सेटल कर दिया जाए। ये प्रक्रिया बहुत लंबी प्रक्रिया है, ये होगी, इस पर उस पर बाद में बहस होगी।
अभी अभी एजेंडा नहीं है, पांच साल में एजेंडा नहीं।
हमारे घोषणा पत्र में अभी नहीं है।
सर, इस बात पर बड़ी बहस चल रही है कि बीजेपी बार बार तीन सौ सत्तर सीटों का जिक्र क्यों कर रही है। कुछ कुछ आपके जो प्रत्याशी हैं उन्होंने बातें भी ऐसी बोली कि अगर हमें तीन सौ सत्तर आ गए तो संविधान बदलने की जरूरत है क्योंकि हम कुछ करना चाहते हैं। आप देश के गृह मंत्री हैं, बीजेपी के अहम स्ट्रेटेजिस्ट हैं, ये जो सवाल उठता है कि अगर इतना बड़ा बहुमत आ गया तो क्या बीजेपी कुछ संविधान बदल,
राहुल भाई, आप तो पढ़े लिखे व्यक्ति हो भाई, राहुल जी के सवाल मुझ पर ऐसे सीधे लॉन्च कर देते हो। दस साल से हमारे पास बहुमत है, है या नहीं है? दो हज़ार चौदह में हमें हमारे पास दो सौ बहत्तर सीटें थी, अभी तीन सौ सीटें हैं और दोनों बार एनडीए मिलाकर संविधान बदलने का भी ताकत है। हमने हमारे बहुमत का उपयोग तीन सौ सत्तर हटाने में किया, सीएए लाने में किया, ट्रिपल तलाक समाप्त करने में किया है। हमने एक कांग्रेस जो प्रच्छन्न रूप से कहना चाहती है कि हम आरक्षण हटा देंगे, इसके लिए हमने उपयोग नहीं किया है, न करेंगे। भारतीय जनता पार्टी का वादा है, ना हम आरक्षण हटाएंगे, ना कांग्रेस हटाना चाहती है तो ना हटाने देंगे।
वो कहते हैं कि शायद सेक्युलर शब्द भी आप हटा सकते हैं कॉन्स्टिट्यूशन से।
भाई ऐसा है, सेक्युलर शब्द हटाने की हमें कोई जरूरत नहीं है। इस देश को पंथ निरपेक्ष बनाने का सबसे बड़ा आग्रह भारतीय जनता पार्टी का है, इसीलिए तो हम यूसीसी ला रहे हैं। वो शरिया के आधार पर देश चलाने का कह रहे हैं, उनको जरा सेक्युलर बनने की जरूरत है, हमें नहीं है। हम तो कह रहे हैं इस देश के कानून धर्म के आधार पर होना चाहिए। और देखिए कितने सिलेक्टिव है। यूसीसी चाहिए, किस चीज में चाहिए? चार शादी करने के लिए चाहिए। तो अगर पर्सनल लॉ लाना है, शरिया के आधार पर चलना है, तो चोरी के लिए हाथ काटना क्यों एक्सेप्ट नहीं है भाई आपको?
देशद्रोह के लिए ऊंट की चमड़ी के साथ सीलकर देश भर में पत्थर मारकर मारने की सजा क्यों आपको? अगर लाना है तो पूरा लाओ, हिम्मत नहीं है इनमें। ये क्या हमें पंथ निरपेक्षता सिखाएंगे? जो पार्टी पर्सनल लॉ की बात करती है, अपने घोषणा पत्र में पर्सनल लॉ को लाने की बात करती है, वो पंथ निरपेक्ष मानी जाएगी क्या? आपकी जिम्मेदारी है कांग्रेस पार्टी को पूछने की कि क्या पंथ निरपेक्षता है? आप मुस्लिम पर्सनल लॉ के आधार पर आप देश को चलाना चाहते हैं? हम कह रहे हैं कि इस देश में पंथ निरपेक्षता होनी चाहिए, यूसीसी होना चाहिए।
सर, बार बार पीएम बोल रहे हैं कि बड़े फैसले लिए जाएंगे जब अगर हमारी सरकार आएगी, बड़े, उसके बाद अब सब सोच रहे हैं कि बड़ा फैसला जो आपने अनाउंस कर दिया वो तो ठीक है, उसके अलावा आप हमारे दर्शकों को क्या बता सकते हैं किस तरह के बड़े फैसले आपके जहन में हैं इस वक्त?
देखिए, बड़े फैसले मोदी जी ने लेने के कहा नहीं है, लिया है। मोदी जी ने जीएसटी लाया, मोदी जी ने तीन सौ सत्तर हटाया, मोदी जी के समय में ही राम जन्मभूमि बना, प्राण प्रतिष्ठा भी हो गई। मोदी जी ने ट्रिपल तलाक हटाया, मोदी जी ने वन रैंक वन पेंशन लाया, मोदी जी ने अपसपा होते हुए भी उठाने का निर्णय किया, मोदी जी ने ही इस देश के अंदर नोटबंदी की, मोदी जी ने ही इस देश के अंदर लॉकडाउन लगाकर देश को कोरोना से बचाया। ढेर सारे बड़े फैसले दिए।
आगे क्या लेंगे, ये तो पीछे के।
नहीं, आगे फैसले हमने हमारे घोषणा पत्र में लिखाई है कि हम यूसीसी लाएंगे, देश को तीसरी अर्थव्यवस्था, तीसरे नंबर का अर्थतंत्र बनाएंगे, वन नेशन वन इलेक्शन लाएंगे, पांच साल तक अस्सी करोड़ लोगों को मुफ्त राशन दिया जाएगा, सत्तर साल के हर बुजुर्ग को दवाइयों के खर्चे से हम मुक्त कर देंगे, तीन करोड़ नए घर बनाएंगे, झुग्गी झोपड़ी में रहने वाले हर परिवार को घर देने का हमने वादा किया है, उज्ज्वला का कनेक्शन दे दिया, अब हर घर में पाइप से गैस पहुंचाना है, बाकी बचे हुए घरों में नल से जल पहुंचाना है, हर घर पर पीएम सूर्य घर योजना लागू कर कर उसको अपने इलेक्ट्रिसिटी बिल से मुक्त कराना है और तीन करोड़ गरीब महिलाओं को लखपति दीदी बनाना है। ये कोई छोटी चीजें नहीं है। कांग्रेस पार्टी सत्तर साल में इतना नहीं कर पाई जो हमने पांच साल का वादा किया है, और हमने जो दस साल में किया है वो कांग्रेस पार्टी पचपन साल में नहीं कर पाई। इन्होंने सिर्फ गरीबी हटाने का नारा दिया, मोदी जी ने पच्चीस करोड़ गरीबों को गरीबी रेखा से बाहर निकालने का काम।
बीजेपी के तीन आइडियोलॉजिकल बिंदु थे जो कि कई सालों से मैनिफेस्टो में थे, यूसीसी, आर्टिकल तीन सौ सत्तर और राम मंदिर। दो हो चुके हैं, तीसरा आप कह रहे हो कि आप कर दोगे। क्या आपको लगता है उसके बाद जो एक आइडियोलॉजिकल डिफरेंशिएशन बीजेपी का था कि हमारा ये आइडियोलॉजी है, ये हमारे वायदे हैं, क्योंकि वो वायदे ही आपने पूरे कर दिए?
नहीं नहीं, हमारा सबसे बड़ा वायदा तो महान भारत की रचना का है भाई।
सबसे बड़ा वायदा ही ये है। मगर आपको वही बड़ा दिखता है जिससे कंट्रोवर्सी खड़ी हो, टी आर पी बढ़े। सबसे बड़ा काम महान भारत की रचना का है, जो मोदी जी ने कहा है कि दो हज़ार सैंतालीस में जब आजादी समाप्त हो, शताब्दी आजादी की मनाई जाएगी, आजादी की शताब्दी समाप्त होने के पहले हर क्षेत्र में पूरे विश्व में भारत नंबर वन होगा। ऐसे भारत की रचना एक सौ तीस करोड़ लोगों का आज संकल्प भी है, स्वप्न भी है और पुरुषार्थ का रास्ता भी है।